Hello friends, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 9 मई के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को। अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको pdf उपलब्ध करा जाती है। और अगर आप घर पर बैठकर अपने एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल app की मदद ले सकते हैं। यहाँ पर आपको Free Study मटेरियल और साथ में प्रीमियम क्लासेस उपलब्ध कराई जाती हैं। सबसे पहले हम देखेंगे अपना कल का अभ्यास प्रश्न। और प्रश्न में आपसे पूछा गया था कल, हाल ही में सुरेश के रेड्डी को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो सुरेश के रेड्डी जो हैं ये भारत के राजदूत बनाए गए हैं ब्राजील देश में। आगे देखते हैं, और हाल ही में कुछ नए राजदूत नियुक्त किए गए हैं तो सभी के नाम देख लीजिए। सुरेश के रेड्डी ब्राजील में नए राजदूत बने हैं, दीपक मित्तल कतर में नए राजदूत बनाए गए हैं, पीयूष श्रीवास्तव बहरीन में नए राजदूत बनाए गए हैं, जयदीप मजुमदार जो हैं हंगरी में नए राजदूत बनाए गए हैं और नम्रता एस कुमार जो है इन्हें स्लोवेनिया गणराज्य में नया राजदूत नियुक्त किया गया है। आगे देखते हैं ब्राजील को मैप में। यहाँ पे देख लीजिए, यह है दक्षिणी अमेरिकी कॉन्टिनेंट, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है। हिंदी में अगर बात करें तो दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप है ये। यहाँ पे ब्राजील की लोकेशन देख लीजिए और जितने भी दक्षिणी अमेरिकी देश हैं उस सब में से दो ऐसे देश हैं जिनकी सीमा ब्राजील के साथ नहीं लगती है। बाकी जितने भी देश हैं वो सारे जो हैं ब्राजील के साथ सीमा साझा करते हैं। तो कौन से ऐसे दो देश हैं जो ब्राजील के साथ सीमा साझा नहीं करते हैं? तो एक देखो यहाँ पर चिले है और दूसरा इक्वाडोर। इन दोनों की सीमा ब्राजील के साथ नहीं लगती है और इनके अलावा जितने भी देश हैं दक्षिणी अमेरिकी देश सबकी सीमा ब्राजील के साथ लगती है। यहाँ पे देख लीजिए, उरुग्वे सीमा साझा कर रहा है, अर्जेंटीना है, Paraguay, Bolivia, Peru, Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname और यहाँ पे देखिए फ्रांस की एक टेरिटरी है फ्रेंच गुयाना। इन सभी की सीमा ब्राजील के साथ लग रही है। ब्राजील की राजधानी है ब्राजीलिया, मुद्रा है ब्राजीलियन रियल, राष्ट्रपति है जैर बोल्सोनारो। और 2020 गणतंत्र दिवस के समारोह में ब्राजील के जो राष्ट्रपति जैर बोल्सोनारो जी हैं वो हमारे देश के मुख्य अतिथि थे, याद रखिएगा। विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश है एरिया के अकॉर्डिंग ब्राजील, और विश्व का छठा सबसे बड़ा देश है जनसंख्या के अकॉर्डिंग, याद रखिएगा। जनसंख्या के अकॉर्डिंग विश्व का छठा सबसे बड़ा देश है और एरिया यानी क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग विश्व का पांचवा सबसे बड़ा देश है। और दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप से एक और क्वेश्चन बनता है कि दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में कौन से ऐसे दो देश है जो लैंड लॉक्ड है, यानी जिसकी सीमा जो है किसी भी सागर या समुद्र से साझा नहीं होती है। तो यहाँ पे देखिए पैराग्वे चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ है और बोलीविया, ये दोनों जो देश हैं दक्षिणी अमेरिकी महाद्वीप में दोनों लैंड लॉक्ड कंट्री हैं, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, आगे में जो मैं वीडियो के बीच में कुछ प्रश्न पूछता हूँ तो उसका उत्तर आप सभी को देना होता है। तो आज यहाँ पे नाम है मिशा पटेल जी का, जो काफ़ी अच्छा उत्तर देती हैं हमेशा। और मैंने प्रश्न में आपसे पूछा था, भारतीय वायुसेना द्वारा कारगिल युद्ध के समय कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो यहाँ पे वायुसेना ने चलाया था ऑपरेशन सफ़ेद सागर, याद रखिएगा। और हमारी भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय चलाया था।
और यहाँ पे एक और मैंने क्वेश्चन पूछा था कि विदेश में फंसे भारतीयों को लाने के लिए हाल ही में भारतीय नौसेना ने कौन सा मिशन यानी ऑपरेशन लॉन्च किया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है समुद्र सेतु, ये भी याद रखिएगा। हिमाचल प्रदेश के मैंने राज्यपाल का नाम पूछे थे तो इनका नाम है बंडारू दत्तात्रेय। यहाँ पे हम हिमाचल प्रदेश के बारे में देख लेते हैं फैक्ट्स। राजधानी इसकी शिमला है, याद रखिएगा, और दूसरी राजधानी धर्मशाला है। शिमला जो है ये समर कैपिटल है और धर्मशाला जो है ये विंटर कैपिटल है, याद रखिएगा। राजभाषा इसकी हिंदी है हिमाचल प्रदेश की, और इसका गठन हुआ था पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर में। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं, मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी हैं। विधानसभा सीट अड़सठ है, राज्यसभा सीट तीन है और लोकसभा सीट चार है। सीमाएं साझा करता है जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दो यूनियन टेरिटरी बने हमारे उनसे। पंजाब राज्य हो गया, हरियाणा राज्य है और उत्तर प्रदेश भी, और यहाँ पे उत्तराखंड राज्य है। तो चार राज्य, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दो यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर और लद्दाख, और एक देश के साथ इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है वो है तिब्बत। और तिब्बत आपको पता होगा चीन का हिस्सा है, तो आप चीन यहाँ पे बोल सकते हैं। राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पर है खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान, पिन वैली राष्ट्रीय उद्यान, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रकिला राष्ट्रीय उद्यान और सिंबलबरा राष्ट्रीय उद्यान। तो राष्ट्रीय उद्यान का भी नाम याद रखिए। राष्ट्रीय पक्षी है जाजुराना और राष्ट्रीय पक्षु है बर्फानी तेंदुआ यानी स्नो लेपर्ड, और राष्ट्रीय नृत्य है थाली चंबा, और राष्ट्रीय फूल है गुलाबी बुरांश। तो सबका नाम आप याद रख सकते हैं और इस तरह से आप भी अपना उत्तर दे सकते हैं और आपका भी नाम हमारे वीडियो में आ सकता है। आगे देखते हैं आज का Current Affairs. और पहला प्रश्न है, प्रतिवर्ष विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष जो है विश्व थैलेसीमिया दिवस आठ मई को मनाया जाता है। डिटेल्स कवर करते हैं। विश्व थैलेसीमिया दिवस के बारे में जानते हैं। प्रतिवर्ष आठ मई को मनाया जाता है। दो हज़ार बीस की थीम है the dawning of a new era for thalassemia, time for a global effort to make novel therapies accessible and affordable to patients. Theme याद रखिएगा। पहली बार ये मनाया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। और थैलेसीमिया है क्या वो जान लेते हैं। थैलेसीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है जो माता-पिता से संतान को होती है। इस बीमारी से ग्रस्त शरीर में लाल रक्त कण बनने बंद हो जाते हैं और इससे जो है शरीर में रक्त की कमी भी आती है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा आयुष संजीवनी ऐप का शुभारंभ किया गया है? तो आयुष संजीवनी ऐप का शुभारंभ किया है डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने, याद रखिएगा। और डॉक्टर हर्षवर्धन जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी है दिल्ली की चांदनी चौक, ये भी याद रखना। राजनाथ सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ और अमित शाह की कॉन्स्टिट्यूएंसी है गांधीनगर गुजरात की, और नरेंद्र मोदी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है वाराणसी। तो इन सबका याद रखिए। डिटेल्स कवर करते हैं। तो आयुष संजीवनी ऐप के बारे में जान लीजिए।
जिसका शुभारंभ किया है डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने, जो भी हमारे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। किसके द्वारा विकसित किया गया ये? तो ये आयुष मंत्रालय और ministry of electronics and information technology, इन दोनों ने साथ में मिलकर इसको विकसित किया है। उद्देश्य क्या है इसका? तो कोविड नाइन्टीन के उपचार के लिए आयुष आधारित आयुर्वेद से जुड़ी पद्धतियों पर क्लिनिकल रिसर्च स्टडीज़ के लिए इसे विकसित किया गया है। और इस ऐप के जरिए 50 लाख लोगों के डाटा जुटाने का लक्ष्य रखा गया है। आयुष का पूरा नाम क्या होता है? तो आयुष का पूरा नाम होता है Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani Siddha and homeopathy, याद रखिएगा। आयुष मंत्री अभी हमारे कौन है? तो इनका नाम है श्रीपद येसो नायक। और आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है इसके मंत्री कौन है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम ने भारत की गुडविल एम्बेसडर किसे बनाया है? तो इनका नाम है दिया मिर्जा। और दिया मिर्जा को दो मिनट का जो कार्यकाल था, मतलब जो इनका कार्यकाल था पहले भी यही थी या गुडविल एम्बेसडर भारत की, और इनका कार्यकाल जो है दो वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, यानी अभी 2022 तक गुडविल एम्बेसडर रहेंगी किसकी? संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की भारत में, याद रखिएगा। यहाँ पे दिया मिर्जा की आप तस्वीर देख सकते हैं। आगे हम जानेंगे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के बारे में। तो इसे इंग्लिश में हम बोलते हैं यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम। स्थापना होता है इसका उन्नीस सौ बहत्तर में, मुख्यालय इसका केन्या की राजधानी नैरोबी में है, याद रखिएगा। और अध्यक्ष इसके अभी एंगर एंडरसन है और ये डेनमार्क से हैं, ये भी याद रखना है आपको। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में फॉर्ब्स इंडिया बिलियनियर्स लिस्ट 2020 जारी की गई है। इस लिस्ट में पहले स्थान पर कौन है, यानी भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है, ये पूछा जा रहा है। तो भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं मुकेश अंबानी जी। यहाँ पर आप उनकी तस्वीर देख सकते हैं। आगे डिटेल्स कवर करते हैं। फॉर्ब्स इंडिया बिलियनियर्स लिस्ट 2020 की बात करें तो लिस्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो अमेरिका की एक पत्रिका है फॉर्ब्स, उसने ये लिस्ट जारी किया है। भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक मुकेश अंबानी जो है ये भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं। और इनकी संपत्ति कितनी है? इनकी संपत्ति जो है लगभग छत्तीस दशमलव आठ बिलियन डॉलर है, याद रखिएगा। भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये डी मार्ट के मालिक राधा किशन दामानी जी, याद रखिएगा। सबसे युवा अरबपति कौन बने हैं? तो बायजू मोबाइल ऐप के जो फाउंडर हैं बायजू रविंद्रन, ये भारत के सबसे युवा अरबपति बने हैं। और अगर बात करें विश्व की, यानी वर्तमान में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है, तो ये हैं अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस जी, याद रखिएगा। आगे देखते हैं यहाँ पर देख लीजिए जो टॉप टेन है अमीर व्यक्ति हमारे भारत के, उनका नाम है मुकेश अंबानी नंबर वन पे हैं, राधा किशन दमानी जो है नंबर टू पे हैं, शिव नाडार नंबर थ्री पे हैं, उदय कोटक चौथे स्थान पे है, गौतम अडानी पाँचवें पे हैं, सुनील मित्तल छठे स्थान पे, साइरस पूनावाला जो है सातवें स्थान पर, कुमार बिरला आठवें स्थान पर हैं, लक्ष्मी मित्तल नौवें स्थान पर और अजीम प्रेम जी और दिलीप संघवी जो है ये दसवें स्थान पर हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में किस मंत्रालय ने गरुड़ पोर्टल लॉन्च किया है? तो गरुड़ पोर्टल जो है ये नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। डिटेल्स कवर कर लेते हैं। तो गरुड़ का पहले आप पूरा नाम जान लीजिए। गरुड़ का पूरा नाम है government authorisation for relief using drones, याद रखिएगा। और लॉन्च किसने किया? तो नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत कार्यरत नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने इसे लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो कोविड नाइन्टीन उद्देश्यों के लिए ड्रोन संचालित करने के लिए केंद्र सरकार से छूट प्राप्त करने के लिए राज्य संस्थाओं की सहायता करना और विशेष रूप से स्मार्ट सिटीज, सड़कों और अन्य सार्वजनिक स्थानों पर कीटाणुनाशक स्प्रे करने के लिए इस ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है। वर्तमान में भारत के नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? तो इनका नाम है हरदीप सिंह पुरी। अगला प्रश्न, प्रश्न हमारा, हाल ही में किस देश ने अपनी मुद्रा का नाम बदलकर टोमन रखने का फैसला किया है? तो कौन सा ऐसा देश है जो अपना मुद्रा का नाम बदलकर टोमन रख रहा है? तो यह है ईरान, याद रखिएगा। ईरान की मुद्रा का नाम अभी रियाल है और इसे बदल कर क्या रखा जा रहा है? टोमन। आगे देखते हैं डिटेल्स। यहाँ पे देखिए, ईरान की सरकार ने हाल ही में अपनी मुद्रा का नाम बदलकर टोमन रखने का फैसला किया है और बिल के तहत ईरान की राष्ट्रीय मुद्रा रियाल को टोमन में बदला जाएगा। तो अभी ईरान की मुद्रा का नाम क्या है? रियाल, और आगे जाके इसे टोमन में बदला जाएगा। और टोमन की अगर बात करें तो एक टोमान में दस हज़ार रियाल के बराबर होगा, मतलब एक टोमान जो है कितने के बराबर है? दस हज़ार रियाल्स के बराबर है। आगे देखते हैं ईरान के बारे में। यहाँ पे देखिए ईरान की लोकेशन, ये हमारा प्यारा भारत। अगर आप भारत से पाकिस्तान को क्रॉस करके आएंगे तो आप यहाँ पर ईरान में पहुँच जाएंगे। ईरान की अगर बात करें तो कौन-कौन से देशों के साथ इसकी सीमा लगती है? तो ईरान अपनी सीमा साझा करती है। यहाँ पे देखिए पाकिस्तान है, ये है अफगानिस्तान, यहाँ पे है तुर्कमेनिस्तान, यहाँ पर अजरबैजान है, यहाँ पर टर्की है और यह है इराक, और यहाँ पर देखिए कुवैत है। तो इन सबके साथ ईरान अपनी सीमा साझा करता है। ऊपर में कैस्पियन सी है, नीचे यहाँ पर पर्शियन गल्फ है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि कैस्पियन सी और पर्शियन गल्फ के बीच में कौन सा देश स्थित है? तो यह है ईरान, याद रखिएगा। राजधानी इसकी तेहरान है, राष्ट्रपति है हसन रूहानी। और कुछ दिन पहले ईरान के द्वारा सौ भाषाएं बोलने वाला रोबोट विकसित किया गया था। इनका, इसका नाम क्या है? सुरेना। रोबोट का नाम क्या है? सुरेना, याद रखिएगा।
आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष rocket the long March five B को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो ये रोबोट जो है, ये सॉरी रॉकेट, ये रॉकेट जो है लॉन्च किया गया है चीन के द्वारा, याद रखिएगा। डिटेल्स देखते हैं। तो द लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट की अगर बात करें तो किस देश ने लॉन्च किया इसे? तो चीन के द्वारा लॉन्च किया गया है। प्रक्षेपण कहाँ से किया गया इसका? तो दक्षिण चीन के हैनान में वेंचक प्रक्षेपण स्थल है, वहीं से इसका प्रक्षेपण किया गया। और लॉन्ग मार्च फाइव के लॉन्च के बाद चीन अब 20 टन के रॉकेट की एक श्रृंखला लॉन्च करेगा, जिसमें लॉन्ग मार्च पाँच, छः और सात शामिल हैं, याद रखिएगा। और कुछ महत्वपूर्ण गेम्स जो हैं आयोजित होने वाले हैं चीन में, वो देख लीजिए। एशियन गेम्स जो है 2022 में चीन में आयोजित होगा। पैरा एशियन गेम्स 2022 में ये भी चीन में आयोजित होगा। एशियन यूथ गेम्स 2021 में आयोजित होगा चीन में। शीतकालीन ओलंपिक जो है 2022 में ये भी चीन में आयोजित होगा। आगे देखते हैं चीन की लोकेशन। चीन जो है एशिया का देश है और विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है, याद रखिएगा। चीन में एक यंगसी नदी बहती है, याद रखिएगा। यंगसी इस नदी का नाम है और ये चीन में बहती है और ये चीन की सबसे लंबी नदी है। चीन की सबसे लंबी नदी के साथ ही ये एशिया की भी सबसे लंबी नदी है, याद रखिएगा। कोई अगर आपसे पूछे कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन है तो उसका नाम है यंगसी, याद रखिएगा। कौन से देश में बहती है? तो चाइना में बहती है। और चाइना की राजधानी है बीजिंग, मुद्रा है रेनमिनबी और यहाँ का राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री युवा योगा योग योजना लॉन्च किया है? तो यह है त्रिपुरा राज्य। आगे डिटेल्स देख लेते हैं। तो युवा योगायोग योजना की अगर बात करें तो लॉन्च किसने किया इसे? तो त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री बिप्लब कुमार देव, उन्होंने लॉन्च किया है। और उद्देश्य क्या है इसका? तो इस योजना के तहत राज्य सरकार स्मार्टफोन के लिए अनुदान के रूप में कॉलेजों या विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष के युवाओं को पाँच हज़ार से चौदह हज़ार छः सौ आठ रुपये प्रदान करेगी। और हाल ही में त्रिपुरा सरकार ने नेबरहुड क्लासेस भी शुरू किया है, ये भी याद रखिएगा। त्रिपुरा की लोकेशन देख लीजिए, यहाँ पर देखिए यह बांग्लादेश और यहाँ पर देखिए त्रिपुरा हमारा राज्य है। त्रिपुरा जो है तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये भी याद रखिएगा। त्रिपुरा तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा है और अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा तो ये बांग्लादेश के साथ साझा करती ही है। साथ में राष्ट्रीय सीमा की अगर बात करें तो राष्ट्रीय सीमा इसकी असम और यहाँ पे मिजोरम के साथ लगती है, याद रखिएगा। गठन हुआ था इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में। मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव हैं, राज्यपाल रमेश बैस हैं, राजधानी अगरतला और त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये मैंने आपको बता दिया। यह गोवा और सिक्किम के बाद भारत का तीसरा सबसे छोटा राज्य है। त्रिपुरा में अगरतला हवाई अड्डे का नाम बदलकर महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा कर दिया गया है। राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो यहाँ पे क्लाउडेड लेपर्ड राष्ट्रीय उद्यान और राजबरी राष्ट्रीय उद्यान दोनों जो है त्रिपुरा में है, याद रखिएगा। आगे देखते हैं अन्य महत्वपूर्ण समाचार। तो यहाँ पे मैंने टॉप फाइव समाचारों को कवर किया है, तो उसको एक बार देख लीजिए। और ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे मतलब ये कोई काम की चीज़ नहीं है, यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं, तो इसे भी आप ध्यान से सुनिएगा।
हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने सरकारी कर्मचारियों, शिक्षकों और सार्वजनिक क्षेत्र की इकाइयों में काम करने वाले कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की आयु जो है अंठावन वर्ष से बढ़ाकर उनसठ वर्ष कर दिया है, याद रखिएगा। दूसरा है हमारा न्यूज, भारतीय मौसम विभाग ने जम्मू और कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, लद्दाख और मुजफ्फराबाद को जम्मू और कश्मीर के मौसम संबंधी उप प्रभाग में शामिल करना शुरू कर दिया है। डीपीएस नेगी जो है ये श्रम ब्यूरो के नए महानिदेशक के रूप में इन्होंने पदभार ग्रहण किया है। रक्षा मंत्री हमारे जो राजनाथ सिंह जी हैं उन्होंने सैन्य इंजीनियरिंग सेवा में 9304 पदों को समाप्त करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। पांचवा न्यूज है हमारा, यूरोपीय अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने पृथ्वी से लगभग 1000 प्रकाश वर्ष दूर एक नए ब्लैक होल की खोज की है और यह अब तक का ज्ञात पृथ्वी से सबसे नज़दीक का ब्लैक होल है, ये भी याद रखिएगा। अब हम आगे करेंगे कल के प्रश्नों का रिवीजन, फटाफट रिवीजन कर लेते हैं कल के प्रश्नों का। प्रतिवर्ष विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 मई को। Vijayant at Kargil the life of a Kargil hero नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है वी एन थापर, जो कि विजयंत जी के पिताजी हैं, और नेहा द्विवेदी हैं जो कि विजयंत जी की पुत्री हैं, याद रखिएगा। हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो इनका नाम है मुस्तफ़ा अल कदीमी। विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो ये अभियान जो है इसका नाम है वंदे भारत मिशन। आगे है, फ्लिपकार्ट ने अपना नया सी एफ ओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसे नियुक्त किया है? तो इनका नाम है श्रीराम वेंकटरमन। किस राज्य सरकार ने निगाह कार्यक्रम लॉन्च करने का निर्णय लिया है? तो हिमाचल प्रदेश। किसके द्वारा सुरक्षित दादा दादी और नाना नानी अभियान शुरू किया गया है? तो यह नीति आयोग। आंध्र प्रदेश के किस शहर में एक प्लास्टिक फैक्ट्री में गैस रिसाव होने से एक बड़ा हादसा हो गया? तो यह विशाखापट्टनम में। और कौन से गैस का रिसाव हुआ है फैक्ट्री से, उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। और आगे आपके लिए आज का अभ्यास प्रश्न, प्रश्न आपसे पूछा गया जा रहा है, विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो इसका उत्तर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और ऑप्शन है आपके Bharat mission, Vande Bharat mission, Bharat लौटो मिशन, भारतीय विदेश मिशन। तो इसका उत्तर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में देंगे। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं पे समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए। pdf के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, साथ में हमारे ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। दोनों जगह आपको pdf बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध कराई जाती है। So thank you for watching video, thank you so much.